मनोज प्रभाकर की जीवनी। मनोज प्रभाकर का जन्म 15 अप्रैल उन्नीस को गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश, भारत में हुआ था। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट मैच के दौरान भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण किया। मनोज प्रभाकर एक क्रिकेटर के रूप में अपने हरफनमौला कौशल के लिए जाने जाते थे। अपने करियर में प्रभाकर ने दाएँ हाथ के बल्लेबाज और दाएँ हाथ के मध्यम गति गेंदबाज के रूप में खेला। प्रभाकर गेंद को स्विंग कराने की क्षमता के लिए जाने जाते थे और पिच से महत्वपूर्ण मूवमेंट पैदा कर सकते थे। वह 1990 के दशक के दौरान भारतीय क्रिकेट टीम के एक महत्वपूर्ण सदस्य थे। मनोज प्रभाकर को अक्सर भारत के लिए एक विश्वसनीय सलामी बल्लेबाज माना जाता था। उन्होंने उन्नीस सौ बानवे बेंसन एंड हेजेस विश्व कप में भारत की जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। प्रभाकर को उनकी अनुशासित गेंदबाजी और सटीक लाइन और लेंथ के लिए सराहा गया। उन्होंने उनतालीस टेस्ट मैचों और 130 एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय वनडे मैचों में भारत का प्रतिनिधित्व किया। प्रभाकर ने न्यूजीलैंड के खिलाफ एक ही टेस्ट मैच में शतक बनाने और पाँच विकेट लेने की उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की। उन्हें भारतीय क्रिकेट में अपने समय के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडरों में से एक माना जाता था। मैच फिक्सिंग में कथित संलिप्तता के कारण प्रभाकर को अपने करियर के दौरान विवादों का सामना करना पड़ा। उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया, लेकिन कुछ और वर्षों तक घरेलू क्रिकेट खेलना जारी रखा। अपने खेल करियर के बाद प्रभाकर ने कोच और कमेंटेटर के रूप में कार्य किया। उन्होंने विभिन्न क्रिकेट अकादमियों के साथ भी काम किया है और युवा क्रिकेटरों का मार्गदर्शन किया है। हाल के वर्षों में प्रभाकर क्रिकेट को बढ़ावा देने और महत्वाकांक्षी क्रिकेटरों को कोचिंग देने में सक्रिय रूप से शामिल रहे हैं। भारतीय क्रिकेट के प्रति उनके योगदान को आज भी याद किया जाता है और सराहा जाता है। मनोज प्रभाकर क्रिकेट जगत में एक सम्मानित व्यक्ति बने हुए हैं। वह भारत के कई महत्वाकांक्षी क्रिकेटरों के लिए प्रेरणा हैं। प्रभाकर की कहानी क्रिकेट के क्षेत्र में उत्कृष्टता हासिल करने के लिए आवश्यक जुनून और समर्पण का प्रमाण है। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। कृपया इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल Gyan Bhandar को सब्सक्राइब करें।